हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Mcom Accountancy पे। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। वीडियो में हम सोल्व करने वाले हैं जेत्रा लिमिटेड जो है मार्च अप्रैल 2021 में पूछा गया product pricing का लॉन्ग सम 14 मार्क्स के लिए। तो सोल्व करते हैं। Supply Jetra limited has received on order for a supply of the Sunflare ball pen. Estimated cost are as under direct cost, direct wages और वेरिएबल ओवरहेड्स, मतलब जो हमारे वेरिएबल कॉस्ट है वो सारी हमें पर यूनिट दी है और फिक्स कॉस्ट है वो दोनों अमाउंट में दे दी गई। और बोला गया है capital employed is a fixed asset in nine lakh, capital employed current asset fifty percent on sales और rate on return on capital employed forty twenty percent, मतलब जो रिटर्न प्रॉफिट हम कैलकुलेट करते हैं इन्वेस्टमेंट पे और कैपिटल एम्प्लॉयड एक ही हुआ वो हमारा ट्वेंटी परसेंट है। आगे इन्फॉर्मेशन दी है कि according to method of the rate on return selling price is a selling price यहाँ पे हमें टेन ट्वेंटी रुपीज़ दे दी गई है। तो स्टेटमेंट के नीचे जो कंडीशन सिचुएशन दी है उस हिसाब से हमें क्या क्या सेलिंग प्राइस और सेलिंग प्राइस में इंक्रीज डिक्रीज होता है या फिर क्या बदलाव आता है वो हमें कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले तो हमें चाहिए होगा सेल्स, यहाँ पे हमें यूनिट चाहिए होंगे। तो हमें हमारे पास यहाँ पे आप सब में देख सकते हैं कि यूनिट यहाँ पे हमें नहीं दिए हैं। तो हम जैसे अपना शॉर्ट सम कैलकुलेट करें करते थे वैसे ही करेंगे। सबसे पहले यूनिट को हम यूनिट हमें नहीं दिए है और टोटल सेल्स भी हमें नहीं दिया है, लेकिन सेलिंग प्राइस ट्वेंटी रुपीज़ दी है। तो हम यूनिट को एज्यूम कर लेते हैं एक्स और सेलिंग प्राइस मतलब टोटल सेल्स हमारा हो जाएगा ट्वेंटी एक्स। तो हम शॉर्ट सम में जैसे करते हैं वैसे ही करेंगे। Sales is equal to total cost plus profit, profit और रिटर्न। तो टोटल कॉस्ट सबसे पहले हम फाइंड करेंगे, पर टोटल कॉस्ट के लिए हमें क्या पर यूनिट ही दिया है, हमारे पास टोटल अमाउंट नहीं है तो हमारा टोटल कॉस्ट नहीं हो सकता। लेकिन आ, क्या हम ऐसा कर सकते हैं eleven point two is equal to X, क्योंकि जो हमारा यूनिट एक्स है हमारा क्या है यूनिट है, यूनिट के साथ पर यूनिट को मल्टीप्लाई करने से हमारा टोटल अमाउंट आ जाती है। तो हम eleven point two X, three X और ज़ीरो पॉइंट एटी एक्स ले सकते हैं, क्योंकि यूनिट को मल्टीप्लाई यूनिट को पर यूनिट से मल्टीप्लाई करने से हमें वेरिएबल की टोटल अमाउंट मिल जाएगी। तो हम वैसे ही करेंगे। तो वेरिएबल में डायरेक्ट मटेरियल है उसको भी eleven point two X, X क्या है हमारा यूनिट, यूनिट से इसका मल्टीप्लाई करने से हमारी अमाउंट मिल जाती है। Direct wages is equal to three X, variable is equal to zero point eighty X, तो टोटल वेरिएबल हमारा आया फिफ्टीन एक्स।
उसमें प्लस करना रहेगा हमारा फिक्स, क्योंकि total cost is equal to variable variable plus fix. तो फिक्स को तो हमें दिया ही है, फिक्स फैक्ट्री ओवरहेड्स हमें दिया है six lakh sixty thousand, fix selling cost, selling and administration overheads हमें दिया है थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड। तो टोटल फिक्स हमारा आ गया टेन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो टोटल कॉस्ट हमारी हो जाएगी fifty x plus ten lakh twenty thousand, मतलब ten lakh twenty thousand plus fifty x. यहाँ तक ही हम कर लेंगे क्योंकि यहाँ पे एक्स में है तो इस, इसमें हम प्लस नहीं कर सकते। टोटल कॉस्ट मिल गई तो अब हमें प्रॉफिट फाइंड करना रहेगा। तो प्रॉफिट के लिए क्या बोला है, कैपिटल एम्प्लॉयड या इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट पे हम ट्वेंटी परसेंट दिया है रेट ऑफ रिटर्न, मतलब वो हमारा प्रॉफिट हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें कैपिटल एम्प्लॉयड फाइंड करना होगा। तो कैपिटल एम्प्लॉयड में कौन सी अमाउंट है, दो, फिक्स और करंट की की। तो फिक्स असेट की तो हमें दे ही दी है नाइन लाख, लेकिन करंट असेट के लिए क्या बोला है, ट्वेंटी परसेंट ऑफ सेल्स, मतलब सेल्स के ट्वेंटी परसेंट फिफ्टी परसेंट बोला है। तो सेल्स हमारा कितना है ट्वेंटी एक्स, तो फिफ्टी परसेंट कितना होगा उसका टेन एक्स। तो कैपिटल एम्प्लॉयड हमारा आ गया nine lakh plus ten x. इस पे कितना रिटर्न प्रॉफिट मिल रहा है हमें ट्वेंटी परसेंट। तो nine lakh plus ten x के हम ट्वेंटी परसेंट करेंगे तो हमारा रिटर्न या फिर प्रॉफिट कह सकते हैं वो आ गया one lakh eighty thousand plus two x. ये जैसे हम शॉर्ट सम में करते हैं अपने सेलिंग प्राइस को ढूंढने के लिए वैसा ही है सेम, लेकिन यहाँ पे हमें यूनिट फाइंड करने थे। तो हमारे यहाँ पे सब सारी अमाउंट मिली गई है हमें, sales is equal to total cost plus profit. तो सेल्स सेल्स हमारा है ट्वेंटी एक्स, टोटल कॉस्ट अभी हमारा आया ten lakh twenty thousand plus fifty x, और प्रॉफिट हमारा कितना आया one lakh eighty thousand plus two x. तो इसको ten lakh twenty thousand plus one lakh eighty thousand करेंगे तो ट्वेल्व थाउजेंड आ गया, और fifty x plus two x करेंगे तो सेवनटीन एक्स आ गया। सेवनटीन को इज इक्वल टू आगे की साइड ले जाएंगे तो वो माइनस हो जाएगा, तो twenty x minus seventy x तो हमारा थ्री एक्स आ गया। थ्री एक्स को ट्वेंटी लैख से डिवाइड करेंगे तो हमारा x is equal to four lakh आ गया, और फोर लैख क्या है हमारा एक्स इज इक्वल टू क्या एज्यूम किया था हमने यूनिट। तो अब हम यूनिट हमें मिल चुके हैं, तो हम सारी अपनी जो पर यूनिट अमाउंट है वो हम टोटल अमाउंट में कन्वर्ट कर लेंगे। तो sales is equal to twenty plus four lakh, इसलिए टोटल सेल्स हमारा आ गया एटी लाख। डायरेक्ट मटेरियल हमारा eleven point two multiply four lakh करेंगे तो हमारा आ गया forty four lakh eighty thousand. Direct wages हमारा थ्री मल्टीप्लाई फोर लाख करेंगे तो हमारा डायरेक्ट वेजेस आ गया twenty lakh. Variable overheads is equal to zero point eighty multiply four lakh तो हमारा आ गया three lakh twenty thousand, three three lakh twenty thousand. यहाँ पे आप क्रॉस चेकिंग भी कर सकते हैं कि जहाँ जहाँ हमने टोटल टोटल कॉस्ट हमें यहाँ पे मिल जाएगी अब तो अमाउंट में, और कैपिटल एम्प्लॉयड भी जो दिया था एक्स एक्स हमें दिया था वो यह यूनिट भी मिल चुका है। तो आप एक्स के जगह पे यूनिट की अमाउंट रख के आप क्रॉस चेकिंग करेंगे तो भी हमारा सेल्स एटी लाख ही आ जाएगा। आप अपने हिसाब से चेक कर सकते हैं। अब हम पढ़ते हैं, हमें कौन सी पहली कंडीशन दी है, when the profit is a twenty percent on sale sales price. सबसे पहले हमें ये सब कंडीशन सोल्व करने के लिए हमें टोटल कॉस्ट तो चाहिए होगी, तो हम पहले ही टोटल कॉस्ट कर लेंगे। Total cost is equal to, अब तो हमारे पास अमाउंट है तो वेरिएबल की हमने तीनों की अभी अमाउंट में कन्वर्ट की, तो मटेरियल की है forty four lakh eighty thousand, wages की है ट्वेल्व लाख और वेरिएबल की है थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड। और फिक्स की तो आगे ही हमने कर ली थी, टोटल फिक्स कितनी आ रही थी टेन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो टोटल कॉस्ट आ जाएगी हमारी seventy lakh seventy lakh twenty thousand. तो टोटल कॉस्ट आ गई। तो अब हम कंडीशन वाइज चलते हैं, क्या बोला है, when the profit is a twenty percent on sales. तो हम एज्यूम करते हैं कि सेल्स हमारा टेन है, हंड्रेड सॉरी हंड्रेड परसेंट है, उसमें से प्रॉफिट कितना बोला है ट्वेंटी परसेंट, तो टोटल कॉस्ट कितनी होगी एटी परसेंट। तो हम इक्वेशन रख सकते हैं, जब हमारी टोटल कॉस्ट एटी परसेंट है तब हमारा प्रॉफिट कितना है ट्वेंटी। तो हमारी टोटल कॉस्ट यहाँ पे सम के हिसाब से कितनी है अभी हमने फाइंड की सेवनटीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, तो हमारा प्रॉफिट कितना होगा सेवनटीन लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड। तो अब हमने प्रॉफिट भी मिल चुका है, टोटल कॉस्ट भी हमारे पास अवेलेबल है। तो पहले ही सिचुएशन के हिसाब से हम सेलिंग प्राइस फाइंड करेंगे, टोटल कॉस्ट प्लस प्रॉफिट। तो टोटल कॉस्ट तो हमारी सम के हिसाब से है सेवेंटी लाख ट्वेंटी थाउजेंड और प्रॉफिट कितना बोला है हमें अभी हमने फाइंड किया सेवनटीन लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड। तो सेल्स हमारा आ गया eight eighty seven lakh eighty seven lakh seventy five thousand. तो अपॉन उसके four thousand four lakh unit करेंगे तो हमें सेलिंग प्राइस मिल जाएगी। तो सेलिंग प्राइस आई आएगी हमारी twenty one point ninety three seventy five rupees. चार ही अमाउंट आती है पॉइंट के बाद, तो चारों चार हम ले लेंगे। तो पहली कंडीशन के हिसाब से सेलिंग प्राइस हमारी आ गई है। तो दूसरी दूसरी कंडीशन हम देखते हैं। दूसरा क्या अभी सिचुएशन दी है, conversion cost method one fifty percent conversion cost. तो कन्वर्जन कॉस्ट को क्या बोलते हैं कि जो हम जब भी हम रॉ मटेरियल तैयार करते हैं हम ना प्रोडक्शन के, जो इस टाइम जो जो कॉस्ट लगती है उसको हम कन्वर्जन कॉस्ट कहते हैं। तो यहाँ पे हमें रॉ मटेरियल को तैयार करते कौन सी कौन सी कॉस्ट लगी है, पहली तो वेजिस लगी है हमें, फिर वेरिएबल ओवरहेड्स भी तैयार करते टाइम लगी है, और फिक्स में कौन सी है, फिक्स सेलिंग तो हमें सेलिंग के टाइम लगी है, उस नाम से ही पता चल रहा है। तो फिक्स फैक्ट्री ओवरहेड्स भी हमें रॉ मटेरियल को तैयार करते वक्त लगी है। तो तीनों को प्लस करेंगे तो हमारी कन्वर्जन कॉस्ट आ जाएगी twenty one lakh eighty thousand.
हमेशा याद रखें कन्वर्जन कॉस्ट मीन्स रॉ मटेरियल को तैयार करते वक्त जो हमारी कॉस्ट लगती है उसको कन्वर्जन कॉस्ट करते हैं। तो हमारी कन्वर्जन कॉस्ट आ गई twenty one lakh eighty thousand. तो ट्वेंटी वन प्रॉफिट कितना है कन्वर्जन कॉस्ट पे? वन फिफ्टी परसेंट। तो उस कन्वर्जन कॉस्ट का वन फिफ्टी परसेंट हमारा आ गया thirty two thirty two lakh seventy thousand. तो प्रॉफिट हमें मिल गया, टोटल कॉस्ट हमारे पास है। तो सेलिंग प्राइस सेकेंड सिचुएशन के हिसाब से हम फाइंड करते हैं। Sales is equal to total cost. Total cost तो सेम ही रहेगी, प्रॉफिट जो हमें जिस हिसाब से सिचुएशन में हमें चेंजेस करने के बोला है उस हिसाब से हम करते रहेंगे। तो टोटल कॉस्ट है हमारी seventy lakhs twenty thousand, profit अभी हमने फाइंड किया है thirty two lakh seventy thousand. तो सेल्स हमारा आ गया one crore two lakh ninety thousand. तो सेलिंग प्राइस करेंगे तो अपॉन हम फोर लाख कर लेंगे, फोर लाख तो हमारी सेलिंग प्राइस पर यूनिट आ गई twenty five point seven twenty five. तो ये हमारी सेलिंग प्राइस सेकंड सिचुएशन के हिसाब से आ गई। थर्ड सिचुएशन में क्या बोला है, earn profit fifty percent on sales price when trade discount is thirty percent. Thirty percent हम ट्रेड डिस्काउंट दे रहे हैं, फिर भी हमारा प्रॉफिट कितना अर्न होना है, फिफ्टी परसेंट अर्न कर रहे हैं, ऐसा बोल रहा है। तो ट्रेड डिस्काउंट किस पे दे रहा है, किस पे दिया जाता है, सेल्स पे। तो अज्यूम करते हैं कि सेल्स हमारा हंड्रेड है, उसमें से हम thirty percent sorry thirty thirty percent हम डिस्काउंट दे रहे हैं, तो hundred minus ten seventy, seventy हमारा आ गया। और क्या बोला है कि फिर भी हम फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं, तो फिफ्टी परसेंट किसके हो गए, टोटल सेल्स के हमारे। हमेशा याद रखना टोटल सेल्स के फिफ्टी परसेंट लेने हैं। यहाँ पे माइनस करके जो हम डिस्काउंट पे, जो हम डिस्काउंट पे नहीं प्रॉफिट हमें गिनना है, टोटल सेल्स है उस पर, मतलब हंड्रेड के फिफ्टी परसेंट करें तो हमारा प्रॉफिट आ गया फिफ्टी। तो सेल्स माइनस प्रॉफिट करेंगे हमारा, तो ये डिस्काउंट के बाद का हमारा सेल्स ही हुआ। तो सेल्स माइनस हमारा प्रॉफिट करेंगे तो हमारा टोटल कॉस्ट कितनी आ गई है, हमारी टोटल कॉस्ट फिफ्टी फाइव अभी के हिसाब से। तो हम देखते हैं फिफ्टी फाइव हमारी टोटल कॉस्ट है, तो सम में कितना है हमारी टोटल कॉस्ट अमाउंट में seventy lakh twenty thousand. Fifty fifty five कैसे आया समझ में आ गया। प्रॉफिट ये है हमारी जो सेल्स हमारा न्यू सेल्स आया उसमें से हमें प्रॉफिट माइनस किया तो हमारा टोटल कॉस्ट आ गया फिफ्टी फाइव। मतलब वो कह रहे हैं कि हमारा टोटल कॉस्ट फिफ्टी फाइव है, तो टोटल कॉस्ट हमारा फिफ्टी फाइव है सिचुएशन के हिसाब से। तो टोटल कॉस्ट हमारा कितना है सब में सेवेंटी लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो हम इक्वेशन रखेंगे तो हमें टोटल सेल्स मिल जाएगा कि फिफ्टी फाइव पे सेवेंटी लाख ट्वेंटी थाउजेंड है तो हंड्रेड पे कितने, तो हंड्रेड पे कितने आएंगे हमारे one crore twenty seven lakh sixty three thousand six hundred thirty six.
तो हमारा सेल्स हमें मिल गया। फिर भी हम यहाँ पे टोटल कॉस्ट तक हम माइनस करके यहाँ पे अमाउंट वाइज आएँगे, इसमें से माइनस थर्टी परसेंट करेंगे और माइनस प्रॉफिट भी करेंगे तो हमारी इतनी अमाउंट आ रही है कि नहीं हम चेक कर लेंगे, वरना तो हमारा सेल्स मिल गया है। सेल्स अपॉन हम टोटल यूनिट फोर लाख करेंगे तो हमारे डायरेक्ट सेलिंग प्राइस आ जाएगी। लेकिन हम यहाँ पे चेक करते करते आएँगे कि हमारा सेवेंटी लाख ट्वेंटी थाउजेंड आ रहा है कि नहीं। तो हम पहले माइनस करते हैं इस पे one crore twenty seven lakh sixty three thousand six hundred thirty six का हम थर्टी परसेंट करेंगे तो हमारा आ जाएगा thirty eight lakh twenty eight thousand ninety one. इसमें से माइनस करेंगे तो हमारा ट्रेड डिस्काउंट के बाद का सेल आ जाएगा ninety eight lakh sorry eighty nine lakh thirty four thousand five lakh forty five hundred forty four. और प्रॉफिट किस पे बोला है, हंड्रेड पे प्रॉफिट गिना है, मतलब यहाँ पे हम इस पे करेंगे one crore twenty seven lakh sixty three thousand six hundred thirty six पे हम फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट लेंगे अपना, क्योंकि हमने यहाँ पे कितने टेन हंड्रेड पे लिए हैं। और प्रॉफिट हमेशा टोटल सेल्स पे ही लिया जाता है, क्योंकि यहाँ पे हम क्या बोला है अर्न प्रॉफिट कर रहे हैं, मतलब ट्रेड डिस्काउंट के बाद जो सेवेंटी आई उस पर नहीं, हमारा टोटल जो सेल्स है उस पर हम फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं। तो हमारा आ गया nineteen lakh forty thousand five hundred forty four. तो यहाँ पे हम इसमें से ये प्रॉफिट माइनस करेंगे, trade sales after trade discount है तो हमारा सेवनटीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आ जाएगा। मतलब हमने जो अमाउंट हंड्रेड यहाँ फिफ्टी फाइव से जो हम हंड्रेड तक गए वो हमारी अमाउंट राइट है, वो हमें पता चल जाएगा। तो अब तो हमें सेलिंग प्राइस पर यूनिट मिल जाएगी, क्योंकि सेल्स तो हमारे पास ऑलरेडी था ही है, तो हमने क्रॉस चेक किया कि हमारा सेवनटीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आ जा रहा है कि नहीं। तो हमारी सेलिंग प्राइस है, टोटल सेल्स अपॉन यूनिट करेंगे तो हमारी सेलिंग प्राइस आ जा रही है twenty one sorry thirty one point nine hundred nine rupees पर पर यूनिट। फोर्थ सिचुएशन क्या बोली है, sorry fourth situation to add fifty percent profit on value added amount, मतलब आ, क्या मूल्य वृद्धि बोला है, मतलब वैल्यू एडेड पे फोर्टी फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट है। तो हमेशा याद रखना है कि कन्वर्जन कॉस्ट के जैसा ही है, उसमें हम जो प्रोडक्शन के टाइम पे जो कॉस्ट लगती है वो लेंगे और यहाँ पे हम रॉ मटेरियल लेंगे। जो टोटल कॉस्ट माइनस हम रॉ मटेरियल करेंगे तो वैल्यू जो हमने ऐड की है वो हमें मिल जाएगी thirty twenty twenty five lakh forty thousand. मतलब उसमें क्या होता है, जो जो कन्वर्जन कॉस्ट में हम प्रोडक्शन के टाइम पे जो हमारे कॉस्ट लगती है वो लेंगे और यहाँ पे हम कौन सी वैल्यू एडेड में टोटल रॉ मटेरियल ध्यान में लेंगे, वो भी टोटल कॉस्ट में से रॉ मटेरियल माइनस करेंगे तो हमारा वैल्यू एडेड जो मूल्य वृद्धि जो है वो हमारा, इसको मूल्य वृद्धि भी कहते हैं या फिर वैल्यू एडेड हमें मिल जाएगा जो है twenty five lakh forty thousand. तो यहाँ पे हमारा twenty five lakh forty thousand पे कितना बोला है, फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट है, तो इसका फिफ्टी परसेंट हमारा आ गया profit twelve lakh seventy thousand. Twelve lakh seventy thousand. तो अब हमें सेल्स फाइंड कर सकते हैं। Sales is equal to total cost plus profit. अगर आपको प्रॉफिट के जो प्रॉफिट में ही चेंजेस करने को बोला है तो टोटल कॉस्ट तो सेम ही रहेगी, तो आखिर में हमें sales is equal to total cost plus profit ही करना रहता है। तो टोटल कॉस्ट हमारी है seventeen lakh twenty thousand, profit हमारा है ट्वेल्व लाख सेवेंटी थाउजेंड, तो हमारा सेल्स आ गया eighty two lakh ninety thousand. उसको डिवाइड करेंगे टोटल यूनिट्स फोर लाख से, तो हमारा selling price as per four situation हमारा आ गया twenty point seven hundred seventy, sorry twenty five. Last situation में क्या बोला है, when the contribution forty percent, तो हम फोर्टी परसेंट अज्यूम करते हैं कि सेल्स हमारा हंड्रेड है, तो हमारा सेल्स माइनस वेरिएबल करने से हमें कंट्रीब्यूशन मिलता है। तो हंड्रेड है, हंड्रेड हमारा सेल्स है तो कंट्रीब्यूशन फोर्टी है, तो इनडायरेक्टली हमारा वेरिएबल हो जाएगा सिक्सटी। तो क्या बोला, से फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट पे हमारी अमाउंट कितनी आती है कंट्रीब्यूशन पे, वो हमें फाइंड करनी है और ऐड करने को बोला है। तो वेरिएबल जब सिक्सटी है तब हमारा कंट्रीब्यूशन फोर्टी है, तो वेरिएबल की अमाउंट हमारी सम के हिसाब से कितनी हो रही है, हम कर लेंगे direct wages plus direct material plus variable. हमने आगे टोटल कॉस्ट में वेरिएबल अलग से कैलकुलेट किया ही है, वो है सिक्सटी लाख। तो सिक्सटी लाख पे कितना, तो कंट्रीब्यूशन हमारा आ गया फोर्टी लाख, फोर्टी लाख हमारा कंट्रीब्यूशन आ गया। क्या बोला है कि forty percent, when the forty percent on contribution, contribution forty percent पे हमारी अमाउंट कितनी आ रही है, फोर्टी लाख। तो हम अब, अब हमें सेल्स मिल जाएगा, क्योंकि सेल्स का क्या होता है हमारी formula, sales minus variable is equal to contribution. तो हम सेल्स को मैं सेल्स को सेल्स हमें फाइंड करना है, तो सेल्स को हम आगे रखेंगे इज इक्वल टू वेरिएबल को पीछे जाने देंगे, तो वेरिएबल प्लस कंट्रीब्यूशन हमारा क्या होता है, सेल्स। तो वेरिएबल हमारे पास है सम में सिक्सटी लाख, कंट्रीब्यूशन अभी हमने क्या बोला है फोर्टी परसेंट कंट्रीब्यूशन, तो अभी हमने फाइंड किया वो आया हमारा फोर्टी लाख, तो सेल्स हमारा आ गया वन करोड़। तो सेलिंग प्राइस हमारी आ जाएगी one crore upon four lakh, four lakh हमारे पर यूनिट है, तो पर ले, पर यूनिट हमारी सेलिंग प्राइस आ गई twenty five, twenty five per unit आ गई। क्या बोला है कि कंट्रीब्यूशन रेशियो में फोर्टी परसेंट रहना है, तो सेल्स हम अज्यूम कर लेते हैं कि हंड्रेड है हमारे, तो कंट्रीब्यूशन फोर्टी है तो इनडायरेक्टली हमारा वेरिएबल कितना हो रहा है सिक्सटी।
तो अमाउंट के वाइज हम कंट्रीब्यूशन फाइंड कर रहे किया। लास्ट हम लास्ट क्या चेंजेस किया वो आपको पता चला। तो हमारा सिक्सटी पे कंट्रीब्यूशन फोर्टी है तो हमारा अमाउंट वाइज जा रहे हैं कि सिक्सटी लाख हमारा वेरिएबल है तो कंट्रीब्यूशन कितना, तो फोर्टी लाख आ जाएगा और फोर्टी लाख की इस तरह से हम एंट्री कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा सम ख़त्म हो चुका है, सारी सिचुएशन हमने सोल्व कर दी है। Thank you for watching video. Video helpful हुआ तो आगे भी लोगों को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching video.